हेलो एब्रीवन वेल्कम टू माई चैनल मॉमेंड डॉटर तो आज हम बनाने जा रहे हैं हलवाईों से भी अच्छे एकनम टेस्टी राजमा तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं इसे कैसे बनाना है तो इसके लिए मैंने राजमा को ओवरनाइट सोक किया था और उसके बाद इसे कुकर में डालके पका लिया अच्छे से और साथ में नमक भी टाला है ताकि यह अच्छे से पक जाए यह देखे राजमा हमारे अच्छे से उबल चुके हैं और यहां मैंने लिया है दो प्याज, दो टमाटर लिये हैं और यहां पर एक इंच अद्रक का टुकडा लिया है आठ से दस लस्टन की कलिया लिये है तो अब हमें प्याज, अद्रक और लस्टन को ग्राइन करना है बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाएंगे हम और यह लीजे म मैंने इसे क्राइंड कर लिया है तो अब हम लेंगे कुछ खड़े गरम मसाले इसमें तेज पत्ता लिया है मैंने दो तेज पत्ते हैं एक दाल चीनी ली है एक चोटा टुकडा चाल लॉंग ली है एक बड़ी लाइची ली है तो यहां मैंने एक पैन में 4 टेबल स्पून लिया है एक टी स्पून जीरा डाला है जीरा क्रेकल हो जाए तो अब हम यह घड़े गरम मसाले जो लिये हैं इन्हें डाल देंगे और इन्हें अच्छे से क्रेकल होने देंगे और अब हम डाल देंगे इसमें अजरक लसन और प्याज की पेस जो बनाई थी और अब हम इसे थोड़ा सा पकने देंगे अब हम डाल देंगे इसमें स्वादा नुसार नमक ताकि हमारे प्याज जो है वो जल्दी से पक जाए और इनमें कलर आ जाए नमक डालने से प्याज जल्दी पक जाता है और यह देखिए प्याज पक चुके हैं प्याज अदर लसन पक चुकी है अच्छे से तो अब हम यहां कुछ मसाले अड़ करेंगे तो हाफ टी स्पून मैंने हल्दी पाउडर लिया है अब हम डालेंगे यहां पर धनिया पाउडर तो यहां पर तीन टेबल स्पून मैंने धन जलमेच पाउडर डाल दिया है इसे मिक्स कर लेंगे और यहां फ्लेम हमें लो कर लेनी है ताकि मसाले जले नहीं साथ ही मैं यहां पर डालूंगी थोड़ा सा पानी इसकी वज़े से मसाले जलेंगे नहीं और अच्छी तरह से पग भी जाएंगे यह देखिए अच्छे से इह मिक्स कर लेना हमें और अब यहां डालेंगे 1 टी स्पून कश्मीरी लालमिच पाउडर अगर हो तो आप डालें वरना इसे आप स्किप कर सकते हैं इससे अच्छे से कलर आएगा इसमें और अब हम एक टेबल स्पून कसूरी मेथी डालेंगे इसे हम हातों से मसल कर डालेंगे जिससे इसका फ्लेवर और अच्छे से निकल कर आएगा और इससे हमारी सबसी में बहु चुका है तो इस स्टेज पर मैंने यहां पर टमाटो की प्यूरी बना लिए और उसे भी मैंने एड़ कर दिया है देखिए जार में भी थोड़ा सा पाई डाल देंगे ताकि जो टमाटो प्यूरी जार में है वह भी हमारी ग्रेवी में आ जाएगी यह देखे और अब हमें इ इसे बहुत अच्छा आएगा और यहां पर मैंने डाले हैं दो बॉइल किये हुए आलू यह सीक्रेट है इस रेसिपी का ताकि हमारी जो ग्रेवी हो बहुत अच्छे से गाड़ी हो जाए इसे हमें अच्छे से मसल कर डालना है किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इसमें अच्छे से पका लेंगे इस तरह से अ टमाटर और आलू अच्छे से मैश कर देंगे हम चम्मत से दबा दबा कर ताकि यह एक सार हो जाए बिलकुल अब हम एक केबल इस्पून ऊंचूर पावडर डालेंगे थोड़ा से थेस्ट देने के लिए और इसे भी हम mix कर लेंगे देखी कितनी बढ़ियां लग रही है इता अच्छा color भी आ चुका है और यहां मैं दो हरी मिच डाल रही हूँ बीच में से चीरा लगा कर इसे भी हम mix कर लेंगे और यह भी इसके साथ में पक जाएगी और यह देखीए सभी चीज़े अच्छी तरह से भुन चुकी है बढ़ियां सी खुश्बू आ रही है मसालों की यह देखीए कितना बढ़ियां लग रहा है मारा यह मसाला अब इस stage पर हम जो आज में हमने boil किये थे वो डाल देंगे हलके हाथों से इसे mix करेंगे और साथ ही अब हम इसमें पानी भी add कर देंगे ग्रीवी की thickness आपके उपर depend करती है कि आपको कैसी चाहिए है उसे साब से आप इसमें पानी डालेंगे और इसे अच्छी तरह से mix कर लेंगे ताकि राजमा, पानी और मसाले सब अच्छी तरह से mix हो जाए यह देखिए अच्छी तरह से mix कर लेना है तो यहाँ flame हम higher कर लेंगे ताकि इसमें अच्छा सा boil आ जाए और इसे ढख कर 10 मिट के लिए हम पका लेंगे अच्छे से ताकि राजमा में सारा मसाला absorb हो जाए और यह देखिए हमारी सबसी जो है उबाल आ चुका है तो अब हम इसमें एक टी स्पून गरम मसाला powder एड करेंगे साथ ही इसमें मैंने हरा धनिया डाला है यह देखिए इसके लुक को और enhance करेगा और यह देखिए 10 मिनिट हो चुके हैं हमारी सबसी को पक्ते हुए राजमा में सारा मसाला अच्छी तरह से absorb हो चुका है यह देखिए इसकी consistency भी बिल्कुल बढ़िया है आ रहा है ना मूह में पानी लग रही ना इतनी tasty तो इसे अब मैंने serving bowl में निकाल लिया है और इसके उमें गार्णिश कर रही हूं हरे धनिये के साथ तो आप इसे serve कर सकते हैं चावल के साथ में यह देखिए राजमा और चावल का combination ना लाजवाब होता है तो आप भी इसी तरह से बनाईए और मुझे comment करके जरूर बताईए कि आपको मेरी राजमे की recipe कैसी लगी है अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो please subscribe कीजिए मेरे चैनल को और आप जो भी recipe देखना चाहते हैं मुझे comment section में comment करके बताईए देखिए कितना बढ़िया लग रहा है कितना tempting तो आप भी इसे जरूर से बनाईए guarantee है कि आप इस तरीके से राजमा बनाएंगे तो लोग उंगलिया चाटते रहेंगे और तारीफ आप पाएंगे तो जरूर से बनाईए हलवायों से भी tasty राजमा घर पर तो like करें, subscribe करें और हाँ share करना बिल्कुल भी न भूले Thank you for watching